हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि जैसे ही मैंने अपने व्हाट्सएप को ओपन किया तो मुझे यहाँ पर जो है कि ये पेज यहाँ पे शो हुआ व्हाट्सएप अपडेट का, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ये अपडेट आया हुआ है मेरे व्हाट्सएप की तरफ से और यहाँ पर ये कह रहा है कि this version of WhatsApp become out of date, ठीक है। यानी कि जो मैं अपना पहले वाला व्हाट्सएप यूज़ कर रहा था वो आउट ऑफ डेट में चला गया, ठीक है। ऑन 21 फरवरी 2023 को चला जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर जो है tap download to below to get the latest version from the Google Play Store, ठीक है। तो यहाँ पर जब भी आप अपना व्हाट्सएप ओपन करते हैं, अगर इस तरीके का व्हाट्सएप अपडेट का ये कोई सा भी पेज अगर आपको दिखाई देता है तो आपको इसे जो है अपडेट कर लेना है, यानी कि डाउनलोड कर लेना है इस तरीके से जो नीचे नीचे की साइड में बटन दे रखा है, क्योंकि आपका जो पुराना वाला व्हाट्सएप होता है वो आपका जो है आउट ऑफ डेट में चला जाता है और जो नया अपडेट वर्जन आता है उसमें आपको न्यू फीचर्स या फिर कुछ नया चेंजेस आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो हम जो है इसे डाउनलोड कर लेते हैं इस बटन पर टैप करके, आपको भी इसे डाउनलोड कर लेना है। आपको ये डायरेक्टली गूगल प्ले स्टोर में ले जाएगा और यहाँ पर जो आपको एक ग्रीन कलर का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको जो है थोड़ी देर के लिए वेट कर लेना है, क्योंकि आपका जो है ये व्हाट्सएप यहाँ पे डाउन अपडेट होके इंस्टॉल होने लग जाता है दोबारा से, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं इसके लिए। तो हमारा यहाँ पे व्हाट्सएप जो है वो पूरा पूरा अपडेट हो चुका है और ये इंस्टॉलिंग हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर कभी भी इस तरीके का कोई सा भी अपडेट का ये पेज आता है आपके व्हाट्सएप ओपन करते ही, और आपको इसे जो है डाउनलोड कर लेना है या तो फिर अपडेट का ऑप्शन लिखा हुआ आएगा तो उसे अपडेट ज़रूर कर लेना है, क्योंकि अगर आप इसे अपडेट या डाउनलोड नहीं करेंगे तो आपका जो व्हाट्सएप होगा पुराना वाला वो ठीक से काम नहीं करेगा, ठीक है। उसके जो फंक्शंस होते हैं वो ठीक से काम नहीं कर पाते हैं। अब हम इसे जो है ओपन करके एक बार देख लेते हैं। तो हमारा व्हाट्सएप यहाँ पे ओपन हो चुका है, ठीक है। अब जो है आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा जो यहाँ पे व्हाट्सएप ओपन हो चुका है, ठीक है। और आपको इसमें कुछ यहाँ पर सेटिंग्स में जाके भी देख लेना है। यहाँ पे कुछ आपको जो है सेटिंग्स में भी आपको जाके देख लेना है यहाँ पर, ठीक है, कि क्या यहाँ पे चेंजेस आए हुए हैं, ठीक है, आपको यहाँ पे देख लेने हैं। तो कुछ यहाँ पे चेंजेस होते हैं तभी यहाँ पर जो है ये अपडेट आता है इस तरीके से। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये अवतार का यहाँ पे जो है एक नया सेटिंग यहाँ पे मेरे को देखने को मिल रहा है, ठीक है। जैसे यहाँ पे अवतार का ये ऑप्शन देखने को मिल रहा है। यहाँ पर हम जो है अपना एक जो है अवतार यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है, कोई सा भी इस कार्टूनी या फिर ये इस इमेज में, ठीक है, एनिमेशन में हम जो है अपना कोई भी अवतार यहाँ पे बना सकते हैं। तो इस तरीके से अगर आपका कोई भी अपडेट आता है, आपका व्हाट्सएप ओपन करते ही आपको इस तरीके से कोई भी पेज दिखाई देता है तो उसे आपको अपडेट कर लेना है, या तो फिर उसे डाउनलोड का ऑप्शन लिखा हुआ होगा तो उसे डाउनलोड कर लेना है, क्योंकि हमारे जो व्हाट्सएप में जो है कुछ नई सेटिंग्स ऐड हो जाती है, ठीक है, व्हाट्सएप के द्वारा। तो यहाँ पर जो है दोस्तों आपको ये अगर कभी भी दिखाई देता है तो इसे ज़रूर करिएगा।